नमस्कार, आदाब। न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। भारत और पाकिस्तान के बीच भीषण तनाव का पहला दौर खत्म हो गया है। हालांकि अभी खतरा टला नहीं है। हमारे विंग कमांडर अभिनंदन घर आ चुके हैं और हमारे नेता एक बार फिर चुनाव प्रचार में जुट गए हैं। इसी सब के बीच सवाल उठता है कि इस सब का हासिल क्या हुआ और आगे क्या हो सकता है। इसी सब पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं न्यूज़क्लिक के चीफ एडिटर प्रबीर पुरकायस्थ जी। प्रबीर जी, आपका स्वागत है। मेरा पहला सवाल यही कि ये जो एयर स्ट्राइक हुई, इसके बाद जो युद्ध उन्माद हुआ, इस सब का हासिल क्या?
देखिए, युद्ध उन्माद तो अभी भी है। <clears throat> हालांकि शुरुआत Pulwama से हुआ है इस दौर, और ये भी सही है कि पाकिस्तान जिसको कहते एक एसिमेट्रिक वॉर तो हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ जारी रखा है बहुत सालों से, और इसमें Kashmir एक उसका पटभूमि रहा है। पर हकीकत तो यह है कि पाकिस्तान सचमुच टेरर कैंप्स को आश्रय देता है और ये एक उनका लगता है कि लो कॉस्ट एक जंग ये हमारे खिलाफ वो कर सकते हैं, और इसका बदला जो हमारे क्या रुख होना चाहिए इस विषय में मैं अलग आऊँगा। पर इस इस वक्त जो हुआ है ये लगा कुछ लोगों को, हमारे नेता लोगों को, कि इसमें हमारा जो कोई जवाब अगर नहीं जाएगा तो शायद ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी डिफीट आम जनता के सामने पेश आएगी। तो उनको लगा पाकिस्तान पे हमें जाके एक हमला करके ए, कुछ हम बताएं कि ऐसे काम अगर पाकिस्तान के समर्थन से होगा तो पाकिस्तान से बच नहीं पाएगा। तो ये सामरिक रणनीति के हिसाब से ये इन, इसकी ए, कह सकते हैं इसका पृष्ठभूमि थी जो अभी हुआ है, घटनाएं जो हुई है। और यही बातें घुमा फिरा के सभी लोग जो जियो स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट आपको समझते हैं या सामरिक एनालिस्ट समझते हैं तो ये बातें कर रहे हैं। तो हकीकत तो ये है कि हमारे दोनों देश देश के पास इस वक्त एटॉमिक वेपन्स है, जैसे कहते हैं कि न्यूक्लियर वेपन्स है। तो ये न्यूक्लियर वेपन्स रहने का मतलब है कि कोई भी आप इस तरह की एस्केलेशन करेंगे तो वो कहाँ जाके रुकेगी, इस पर कोई बंदिश इस तरह से है क्या, और ये क्या आप, आप प्लान नहीं किए पर इस तरह के चीज़ें एस्केलेट करके आपके हाथ से बाहर जा सकता है और हम और भी करीब आ सकते एक न्यूक्लियर एक्सचेंज की। तो ये ख़तरा हिंदुस्तान और पाकिस्तान के जितने टेंशन्स हुए हैं ख़ास तौर से नाइन्टीज़ में और उसके बाद, तो ये ख़तरा हमेशा हमारे सामने है और इस बार भी था।
<clears throat> तो हमारे तरफ से ये कहना है कि हमने लेज़र गाइडेड बॉम्ब्स बालाकोट पे, जो कि टेररिस्ट कैंप है, जिस पे पहले जो जैश मोहम्मद की टेररिस्ट पकड़े गए हैं बालाकोट से, वो ट्रेंड हुए थे, तो बालाकोट के एक बहुत बड़ा ट्रेनिंग फैसिलिटी को हमने अटैक किया लेज़र गाइडेड बॉम्ब से, और कुछ लोग वहाँ मारे गए हैं और उनकी वो फैसिलिटी को हमने काफ़ी नुकसान पहुँचाया। इसके साथ साथ ये भी हकीकत है कि जिस वक्त ये वार हुआ था, मार हमने किया उन पर, तो ये हुआ था रात में, करीब चार बजे, तीन साढ़े तीन चार के बीच में हुआ था।
जी, तीन साढ़े तीन चार बजे। जी
तो वहाँ पर नाइट में हमको दिखाई नहीं पड़ेगा कि वहाँ पर वाकई वाकई क्या हुआ।
जी,
इसके बाद हमारा कहना है कि जो सोर्सेस से बातें हुई है कि उस वक्त क्योंकि क्लाउड कवर था तो सैटेलाइट इमेजरी हमारे पास नहीं है दिखाने के लिए कहाँ अटैक्स का क्या फल निकला वो हम देख नहीं सकते।
नहीं
तो हमने रेडार से ये देखा कि वो हमारे जो टारगेट्स थे वो हमने हिट किया। ये भी है कि जो सैटेलाइट इमेजरी बाद में आई है, दूसरे देशों के पास सैटेलाइट इमेजरी है, और इस वक्त कोई भी अगर थोड़ा सा पैसा खर्च करेगा तो विदेश में सैटेलाइट इमेजरी कमर्शियल स्केल पे उपलब्ध है।
उपलब्ध है।
तो इसीलिए ऑस्ट्रेलिया से दूसरे जगहों पे सैटेलाइट इमेजरी की तस्वीर जो आया है तो वो साफ दिख रहा है कि बालाकोट पे जो मदरसा और जो मॉस्क है वहाँ पर इस तरह से कोई डैमेज दिखाई नहीं पड़ रहा है। तो हमारा कहना है कि ये ऐसे डैमेज थी जो अंदर होता है, क्योंकि वो ऊपर से छत पेनिट्रेट करके जाता है, अंदर क्या हुआ इसीलिए पता नहीं चलता। तो ये तो साफ है कि हमारे पास कोई एरियल सबूत इसका नहीं है।
जी, मैं इसलिए कह रहा हूँ, इस पर सवाल भी लगातार अब उठने लगे हैं। खैर, हमें इस संख्या में मैं नहीं जाता, पर विपक्ष लगातार अब इस पर सवाल भी उठाने लगा है। तो मैं यही ये था कि इसका हासिल हमें हुआ क्या? आपने पहले भी कहा है कि जब कूटनीति फेल होती है तब हम जंग की तरफ बढ़ते हैं। तो क्या कूटनीति का हमारे पास रास्ता था, नहीं था? हम इसमें भी गए, इसमें भी क्या हमें वो आ, सफलता मिली जो हम चाहते थे?
ये एक डेमॉन्स्ट्रेटिव एक्शन था, हमने दिखाया कि हम ये कर सकते हैं। जैसे पाकिस्तान भी क्लेम कर रही है कि उन्होंने हमारे यहाँ अटैक, मिलिट्री टारगेट्स को अटैक नहीं किया, पर दिखाया कि हम अटैक कर सकते हैं। दोनों तरफ से एक एक ये कह सकते हैं, एक पैंटोमाइन जो कहते हैं, इस तरह से हुआ है, पर इसका ये नहीं भूलना चाहिए, ये बहुत खतरनाक स्टेप भी था दोनों तरफ से, क्योंकि आप दोनों तरफ बॉर्डर के उस पार आप वॉर कर रहे हैं, तो ये कभी भी सीमा जो आप सोच रहे हैं वो सीमा उल्लंघन हो सकता है।
दोनों हो सकता है। मैं इसी पे आ रहा हूँ कि चलिए एक सांकेतिक ये प्रहार था, सबूत हम पे है नहीं, लेकिन इसका परिणाम बाद में ये हुआ कि सऊदीया जैसे छोटे देश भी मध्यस्थता हम लोगों के बीच करने लगे।
क्या हमने सोचा है?
कूटनीतिक स्तर पर आप इसे किस तरह बताएंगे?
तो एक तो है कि पाकिस्तान से हम सरासर बात करने के लिए तैयार नहीं है।
जी।
<clears throat> ज़रूर ये बात है कि पाकिस्तान इस तरह के जो एसिमेट्रिक वार बहुत दशकों से कर रहा है, तो ये एक परिस्थिति रियलिटी है हमारे सामने, और इसलिए वो इस एसिमेट्रिक वार कर पा रहा है कि Kashmir की जनता इस वक्त हमारे साथ नहीं है, वो साफ है।
कर रहा है।
और जब तक कश्मीरियों पे Pulwama के बाद जिस तरह से अटैक हुए हैं, ये दूरी और बढ़ी रही है, घट नहीं रही है।
जी। जी।
तो एसिमेट्रिक वार का ज़मीन एक तरफ से हम भी उसको तैयार करने में मदद कर रहे हैं, क्योंकि हमें Kashmir के जनता को जितना भी जितना ही एलियनेट करेंगे तो इसमें वो एसिमेट्रिक वार का पाकिस्तान के लिए सहूलियत हो जाएगी।
मदद जी। सहूलियत।
तो एक तो ये बात है। कूटनीतिक स्तर पे आपने जो कहा, तो पहली बात तो ये है कि कूटनीतिक स्तर पे जब पाकिस्तान से आप बात ही नहीं करोगे तो कूटनीति आप करोगे कैसे? देखिए, दुश्मन से ही बात की जाती कूटनीति के स्तर पे।
जी।
दोस्ती जब होती है तो कूटनीति की ज़रूरत नहीं पड़ती, नीति से ही काम चल जाए।
नीति से काम चल जाता है। जी।
कूटनीति तो तब ज़रूरत पड़ती है, डिप्लोमेसी तभी ज़रूरत पड़ती है जब आपके दुश्मनों से बात करनी है।
जी जी। दुश्मन।
और इस पाकिस्तान और भारतवर्ष के बीच में जो संबंध रहे हैं, बैर के संबंध इंडिपेंडेंस के बाद से है, इसीलिए यहीं पर कूटनीति सबसे अहमियत रखती है।
जी। अहमियत।
और ये कूटनीति की रास्ता तब बंद हो जाती है जब आप कहेंगे बात ही नहीं करेंगे हम, हम सिर्फ दूसरों के कहेंगे वो पाकिस्तान पे प्रेशर।
नहीं, हम कह रहे हैं कि हम जैसे आतंकवाद पर पहले बात होगी, क्या बात का ये प्लेटफॉर्म हो सकता है कि पहले आतंकवाद पर बात हो?
देखिए, बात जब करनी है तो पहले और आखिर में ये चलता नहीं है। आप चाहेंगे आप जिस पर बात करेंगे सिर्फ दूसरे लोग उसी पे बात करेंगे। आपको बात अगर करना है तो हर इशू तो बातचीत में आएगी, प्री कंडीशन से कोई बात नहीं करता।
तो हमारी दोनों की हठधर्मिता की वजह से ये हुआ कि छोटे छोटे देश भी अब बिचौलिए की भूमिका में आने लगे हैं।
इस पे खतरा और भी है कि आप देख लीजिए कि ये हिज़ब, लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद, ये सबका एक हिसाब से connection Saudi Gulf money, United Emirates की मनी पैसे से है, जिससे एक देवबंदी वहाबी इस्लाम, ये नहीं कि देवबंदी सब वहाबीज है, बट वह वहाबी एक प्रभाव देवबंदी मदरासा पे है, है।
जी। जी जी।
क्योंकि बहुत बड़े पैमाने से सऊदी से पैसा आता है और उनकी ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा जो है सऊदी अरेबिया होता है। तो इन्फ्लुएंस जो हिंदुस्तान में पहले या पाकिस्तान में या Kashmir में जो ये आपके इस, इस्लाम जो था उसका रूप धीरे धीरे बदल रहा है वहाबी इन्फ्लुएंस से। और ये सलाफ़ी वहाबी इस्लाम जो आ रहा है सऊदी अरेबिया से, उसी को अगर मध्यस्थता करने के लिए कहेंगे तो कहाँ जाएंगे।
जी, हम तो उन्हें गले लगा रहे हैं।
दूसरी बात यह है कि ये लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद, इन सब शक्ति अमेरिका और इंग्लैंड भी इसको अपने समर्थन दिया है। पूरी नब्बे दशक उसके बाद इनको बॉस्निया में इस्तेमाल किया है और इसको अभी भी कॉकेसस सेंट्रल एशिया में इस्तेमाल करता है। इसीलिए ये ना समझे सिर्फ सऊदी अरेबिया वहाँ भी इन्फ्लुएंस इन पे है, इनका इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस अमेरिका और डायरेक्ट इन्फ्लुएंस अमेरिका ब्रिटेन का भी है इसमें। और हमने ये इराक और सीरिया में देखा कि आईसिस को जो प्रश्रय मिला था ये अमेरिका और इंग्लैंड से पहले नेटो से मिला था, ताकि ये सीरिया को विध्वस्त कर पाए और ये इनका एक मोड़ जो है रशिया के खिलाफ भी घुमाना कॉकेसस के ज़रिए, ये सब भी बड़ा रंगमंच है।
अब आगे क्या क्या खतरा टल गया, क्योंकि सीमाओं पर गोलीबारी की लगातार खबरें आ रही हैं, सैनिक शहीद हो रहे हैं, तो क्या कुछ अभी ये चीज़ें बढ़ भी सकती हैं?
मुझे अभी लगता है कि ये हॉट और कोल्ड चलता रहेगा बॉर्डर में। मैं समझता हूँ कि दो दिन गोलाबारी होगी तो कुछ दिन बंद होगी, फिर कुछ बात आएगी कि टेररिस्ट क्रॉस किए हैं हम भी कुछ करेंगे, तो एक hot and cold war border पे चलता रहेगा मुझे लगता है। क्योंकि इस वक्त दृष्टिकोण पाकिस्तान भी नहीं है, क्योंकि ये जितना कार्रवाई हो रहे हैं इसका निशाना हिंदुस्तान की राजनीति भी है और इसीलिए विपक्ष पे हर चीज़ पे गोली विपक्ष के दागी जा रही है। कहा जा रहा है Rafale होता हम और कुछ कर लेते, भाई आप करते क्या? आप आप ही कह रहे हो।
हाँ, यही सवाल मुझे पूछना था कि जैसे एक सीमित युद्ध था, एक सांकेतिक सिंबॉलिक आपने कहा, हमने उनके F-16 के इस्तेमाल पर सवाल उठाए, तो क्या Rafale इसमें यूज हो सकता था अगर हमारे पास होता भी?
अगर Rafale यूज़ होते, आप अगर कह रहे हैं कि आपकी पिन पॉइंट स्ट्राइक थी, लेज़र गाइडेड मिसाइल जो है उसके तीन मीटर का उसका सर्कुलर एरर होता है, तो मतलब तीन मीटर रेडियस के एक सर्कल के अंदर वो स्ट्राइक करता है। इससे ज़्यादा एक्यूरेसी आपकी तो होती नहीं। Rafale क्या बमबारी करती जो आपने लेज़र गाइडेड मिसाइल से किया नहीं। तो इसीलिए मैं Rafale इसीलिए सिर्फ मैं समझता हूँ आया है कि ये कहने के लिए हम Rafale खरीद रहे, बहुत अच्छी बात है, और देखो पहले अगर Congress ने किया होता तो शायद ये नहीं होता। Congress का जो Rafale विमान खरीदने की बात थी, उससे पहले तो आपको Rafale मिला नहीं। तो Rafale क्यों इस इशू में आ रहा है? ये सिर्फ जो है एक ढकने के लिए कि Rafale इशू पे मोदी कंट्रोवर्शियल है। दूसरी बात, लगातार कहे जा रहे हैं कि इतने हमने उनके टेररिस्ट को ढेर कर दिए हैं। अमित शाह ने भी आज फिर कहा कि हमने 300 साढ़े तीन सौ मार दिए। तो लगातार जब एक तरफ से एयरफोर्स के अंदर से बात आ रही है कि हम नहीं बता सकते क्या हुआ नहीं हुआ, कितने कैजुअलिटीज़ हुए, वहाँ पर पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट कहे जा रही है कि बहुत देर कर रहे हैं हमने। और दूसरी बात, सीधा बात, सीधी सीधी सी निशाना जो है ऑपोजिशन के है पर है कि कोई भी आप सवाल उठाएंगे तो आप एंटी नेशनल है, और अगर आप सवाल नहीं उठा उठाएंगे आप तो आप जो है मोदी के गुणगान ही कर सकते।
हाँ, तो जैसे अब इसमें पूरा राजनीति आ गई है, आपने कहा जैसे, तो अब राजनीति बाकायदा लग भी रहा है कि एक दो दो चार दिन में चुनाव भी अनाउंस हो जाए। और ये भी एक सच्चाई रही, कड़वी सच्चाई, कि इस दौरान भी मोदी जी और बीजेपी ने अपनी राजनीति छोड़ी नहीं, चुनाव प्रचार नहीं छोड़ा इस तनाव के दौर में भी। तो अब क्या हम लोगों को अपने मूल सवालों पर लौट आना नहीं चाहिए? क्योंकि ये कशीदगी, ये तनाव तो लगातार अभी चलता रहेगा और आपने कहा जाए कोल्ड और हॉट, तो क्या हमारे जो बुनियादी सवाल हैं, रोज़ी रोटी के सवाल, हमें उस पर लौट आना चाहिए?
देखिए, बुनियादी सवाल ज़रूर है और उस पर ज़रूर सबको बात करनी चाहिए, और मैं समझता हूँ चुनाव में ये मुद्दे अहम रूप में आएंगे। पर यह भी हकीकत है कि जो सत्तारूढ़ दल है उसको छोटे जंग से एक इलेक्टोरल बेनिफिट जो मिलता है वो हमने पहले भी देखे दूसरे मुल्कों में। तो ये क्या इस तरह से सत्तारूढ़ दल बीजेपी को उस तरह से फल मिलेगा वो देखना पड़ेगा। और इस युद्ध उन्माद को बंद न करने के पीछे ये भी एक साजिश है कि टेंशन को कम से कम, चाहे पाकिस्तान हिंदुस्तान के बीच में जंग के तरफ न मोड़े, पर टेंशन को बनाए रखना स्टेटमेंट से, बातचीत से। और अब देख भी सकते हैं कि आपके वैन्स चल रहे हैं हाई पावर्ड साउंड इक्विपमेंट लेके, जिसमें एक तरफ से वॉर लाइक प्रोपेगेंडा ही हो रहा है। मोदी जी के एक सेंटेंस आता है, इसके बाद ड्रम बीट आता है।
जी, यही हम कह रहे वॉर भले ही नहीं हो रही, पर इतने भीतर तक, नीचे तक ऐसी ऐसी चीज़ें चली गई कि उससे समाज को नुकसान पहुंचा है।
और ये जब जब एक राष्ट्र बाहरी शत्रु के नाम पर अंदरूनी शत्रु ढूंढता है, तो अब निशाना कहाँ है ये भी सोचने की बात है।
जैसे प्रवीण जी ने कहा कि निशाना कहाँ है, वो निशाना समझने की बात है। तो नेता तो चुनाव प्रचार में व्यस्त हो ही रहे हैं, हम लोगों को भी अब लगता है कि अपने बुनियादी सवालों पर लौट आना चाहिए और सरकार से सीधे पूछना चाहिए कि हमारे अच्छे दिन कहाँ हैं, हमारा रोज़ी रोटी रोज़गार कहाँ है। इन्हीं शब्दों के साथ धन्यवाद। देखते रहिए न्यूज़क्लिक।